खेसारी लाल यादों के लिए मुसीबतों की घड़ी शुरू हो गई है बिग बॉस में जी हाँ बिग बॉस के घरवालों को लगता है कि खेसारी लाल यादों का इस शो में कोई effort नहीं है वो kind of information जितने लोग घर में हैं टास्क में खेसारी सबसे अच्छा करते हैं डांसिंग सबसे अच्छा करते हैं कॉमेडी सबसे बेस्ट कर रहे हैं फिर आखिरकार घरवालों को क्या चाहिए यही कि खेसारी लाल यादों खुब जोर जोर से लड़े लड़ाई जगडा करें जिस तरह असीम और सिधार्थ कर रहे हैं जिस तरह से हिमानसी और शेहनास करेंगी और आने वाले दिनों में हो सकता है कि विशाल सभी से इस तरह से लड़ते आए या यूँ कहले कि विशाल देबोलीना से लड़ें आखिरकार घर में क्या कोई शांत नहीं रह सकता बिग बॉस के घर में सभी को जगड़ा करने को चाहिए जिस तरह से पारस सभी से भिड़ जा रहे हैं फिर उसमें बात रही तमीज की तो भाई तमीज जगड़े में कहां शामिल होती है वैसे कि सारी लाल यादो जगड़े में नहीं है ना ही वो जगड़े में पढ़ना चा कॉट्रोवर्स ही क्रिएट करनी पड़ेगी क्यूंकि यह शो ही ऐसा है जहां जगड़ा है वहीं आप रह सकते हैं जादा से जादा सर्वाइव कर सकते हैं वैसे यह खेसारी के लिए नई बात नहीं होने चीए खेसारी लाल यादो जब से घर में आये हैं तब इसे अभी को लियादो का पत्ता साफ हो जाए ऐसा लोग सोच के बैठे हैं लेकिन खेसारी लाल यादो की फैन्स फॉलोइंग इतनी तगडी है कि आपको अगर यकीन न हो तो आप जाएए वोट की वोटिंग रेट देखिए वहां आप समझ जाएंगे कि खेसारी लाल यादो इस घर में क कल वाले एपिसोड में थोड़ा सा धमाका आपको देखने को मिलेगा जहां बिग बॉस लास्ट में नॉमिनेशन की प्रक्रिया को एक दिन पहले कर देते हैं घर वालों से पूछते हैं कि आखिर आपको कौन सा सदस्य घर में सबसे कम योगदान देने वाला लगता है सभी खेसारी और रश्मी का नाम लेते हैं अब बिग बॉस कौन सा नया गेम खेलेंगे ये कल का एपिसोड सब कुछ बता देगा भुच्पिरी जिगत की होट और मसालेदार गोसिप के लिए हमें सबस्क्राइब परना बिलकुर नहीं